Hello student, welcome to our YouTube channel commerce proficiency. आज की क्लास में हम कवर करेंगे mid value series कि यहाँ पे हमें क्लास इंटरवल की बजाय क्या गिवन होती है, मिड वैल्यूज गिवन होती है, तो कैसे इसको सॉल्व आउट कर सकते हैं। इसे लास्ट क्लास में हमने कवर किया था, अलग अलग टाइप की जो हमारे पास सीरीज आती हैं, इंक्लूसिव सीरीज़ कवर की थी, क्यूमुलेटिव frequency series कवर की थी और हमारे पास जो अनइक्वल क्लास इंटरवल सीरीज़ को हमने कवर किया था। अगर अभी तक आपने लास्ट क्लासेज नहीं देखी, देखिए ताकि आपकी स्टडी में कंसिस्टेंसी बनी रहे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल commerce proficiency को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन के पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखो और आपकी स्टडी बूस्टअप हो। तो यहाँ पे mid value series में क्या होता है बच्चों कि यहाँ पे हमें क्लास इंटरवल की बजाय क्या गिवन होती है, mid value गिवन होती है। तो हमने इस mid value को किस में कन्वर्ट करना होता है, क्लास इंटरवल में कवर करना, कन्वर्ट करना होता है। तो कहते हैं कि median कैलकुलेट करना है हमने, mid value है जो हमारे पास गिवन है और frequency गिवन है। Mid value five, fifteen, twenty five, thirty five, forty five, fifty five, sixty five और सेवेंटी फाइव है जो गिवन है। तो यहाँ पे हमारे पास frequency है fifteen, seven, eleven, ten, thirteen, eight, twenty और सिक्सटीन। सबसे पहला काम क्या होता है हमारा, इस mid value के बीच में गैप को चेक करना कि गैप कितना है। तो हमने देखा five to fifteen, fifteen to twenty five, twenty five to thirty five, तो हर एक के बीच में जो गैप है वो टेन टेन का गैप है जो शो करता है। तो अब इस गैप की हेल्प से हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो अब इसको सॉल्व आउट करते हैं हम। हमारे पास जो क्लास होती है बच्चों, यहाँ पे होती है लोअर लिमिट, यहाँ पे होती है अपर लिमिट। लोअर लिमिट में कैसे कैलकुलेट करते हैं हम, लोअर लिमिट को कैलकुलेट करने का जो हमारा तरीका होता है mid value की हेल्प से, mid value में से माइनस कर देना हमने interval gap divide by two करके। अपर लिमिट को कैलकुलेट करने के लिए क्या करना है, mid value में ऐड कर देना है इंटरवल गैप को टू से डिवाइड करके। तो इस तरीके से हमारे पास लोअर लिमिट और क्या आ जाएगी, अपर लिमिट आ जाएगी। क्वेश्चन में हमें mid value जो गिवन है, फर्स्ट केस में हमें mid value गिवन है फाइव, इंटरवल गैप हमने टेन कैलकुलेट किया था, डिवाइड करते हैं टू से। Mid value है फाइव प्लस करते हैं interval gap ten divide by two करते हैं। तो हमारे पास जब इसमें इसको कैलकुलेट करें तो हमारे पास फाइव, फाइव में से फाइव के जीरो, जीरो से लेकर के हम इसको देखते हैं टू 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 फाइव आ जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे आ जाएगा टेन। तो हमारे पास फर्स्ट क्लास क्या आ गई, जीरो टू टेन तक आ गई। तो हमने देखा कि जो इंटरवल गैप था वो कितना टेन टेन था। तो यहाँ पे हमने अब नेक्स्ट क्लास सीरीज को स्टार्ट कर देना टेन का गैप लेकर के। तो हमारे पास एक्स आ जाएगा, फर्स्ट हमें पता चल गया कि जीरो से टेन है, फिर ऐसे नेक्स्ट टेन का गैप है इंटरवल के बीच में, तो टेन टू ट्वेंटी आ जाएगा, ट्वेंटी टू थर्टी आ जाएगा। इस तरीके से इसको कंटिन्यू रखेंगे, thirty to forty, forty to fifty, fifty to sixty, sixty to seventy और seventy to eighty, seventy to eighty तक। तो हमें frequency गिवन है क्वेश्चन के अंदर, frequency में हमारे पास जो डाटा है frequency को हमें चेंज करने की जरूरत नहीं होती बच्चों, जैसे frequency होती है उसको एज इज लेते हैं। तो frequency को हमने एज इज लेना है फिफ्टीन, सेवन, इलेवन, टेन, फिर हमारे पास थर्टीन, एट, ट्वेंटी और सिक्सटीन गिवन है। इसका टोटल जब हम लेते हैं एंड, तो वो हमारे पास बनता है हंड्रेड। Median कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले क्या चाहिए होती है, हमें क्यूमुलेटिव frequency चाहिए होती है। फर्स्ट नंबर ऐसे जाएगा फिफ्टीन, फिफ्टीन में प्लस करेंगे सेवन तो हमारे पास बन जाएगा ट्वेंटी टू, प्लस करेंगे इलेवन तो हमारे पास आ जाएगा थर्टी थ्री, प्लस करेंगे टेन तो हमारे पास आ जाएगा फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री में प्लस करेंगे थर्टीन तो हमारे पास बन जाएगा फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स में प्लस करेंगे एट तो हमारे पास बन जाएगा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर में प्लस करेंगे ट्वेंटी तो हमारे पास बन जाएगा एट्टी फोर, एट्टी फोर में सिक्सटीन ऐड करें तो हमारे पास आ जाएगा हंड्रेड। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले साइज चेक करना है, मीडियन आइटम कितनी रहेगी। साइज चेक करने का एन बाई टू हमारे पास तरीका रहता है, एन हमारे पास हंड्रेड है, डिवाइड करेंगे टू तो हमारे पास कितना आ जाएगा फिफ्टी। तो हमने इस फिफ्टी को कहाँ चेक करना होता है, कम्युलेटिव frequency के अंदर चेक करना होता है। फिफ्टी इससे तो बड़ा लेकिन इससे क्या है छोटा है, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, ये नंबर है जो चेक करके हमने कम्युलेटिव frequency में देख लिया कि हमारे पास कहाँ है जो फिफ्टी लाई करते हैं। तो यहाँ पे जहाँ पे लाई करता होता है उसके अबव वाला हमने सी एफ उठाना होता है, यानी कम्युलेटिव frequency उठानी होती है। इसके सामने वाली हमने frequency उठानी होती है बिल्कुल, और इसके सामने वाली हमने लोअर क्लास लिमिट का जो उठाना होता है। तो हमने formula लगाना होता है median का। median का formula क्या कहता है, median कैलकुलेट करने के जब हम लोअर लिमिट में प्लस करते हैं साइज यानी कि एन बाई टू माइनस करते हैं सी एफ को और डिवाइड करते हैं एफ से और मल्टीपल करते हैं इंटरवल गैप से, तो हमारे पास median की वैल्यू जो आ जाती है। लोअर लिमिट हमने देखा कि फोर्टी है, फोर्टी प्लस में एन बाई टू साइज करके हमारे पास कितना है फिफ्टी, माइनस करते हैं इसमें सी एफ जो हमारे पास आता है फोर्टी थ्री से, frequency जो हमारे पास थर्टीन है और क्लास इंटरवल का जो गैप है वो हमारे पास है टेन। तो अब इसको सोल्व आउट करते हैं हम, सोल्व आउट करके हम देखते हैं कि हमारे पास फोर्टी एज इट इज़ रहेगा। इन सबको हमने जब सोल्व आउट किया तो हमारे पास जो वैल्यू बनती है, वैल्यू आ जाती है फाइव पॉइंट में थ्री एट फाइव है जो वैल्यू बन जाएगी। तो जब इस इन दोनों का ऐड करें तो हमारे पास आ जाएगा फोर्टी फाइव पॉइंट में थ्री एट फाइव। तो ये हमारे पास क्या होगा, median होगा और ये हमारे पास क्या है, आंसर है। तो इस तरीके से बच्चों हमने फर्स्ट काम क्या आता है, mid value को कन्वर्ट करना किसके अंदर, क्लास इंटरवल के अंदर। तो हमने continuous series में क्या किया, mid value थी हमारे पास, mid value को पहले क्लास बनाया, mid value लोअर लिमिट में माइनस करते हैं interval gap divide by two करके, mid value अपर लिमिट में क्या करते हैं प्लस कर देते हैं। तो हमारे पास फर्स्ट क्लास पता चल गई और हमने देखा था कि इंटरवल गैप कितना टेन का, तो अब फिर नेक्स्ट हमने क्या कर देना सीरियस टेन टेन का गैप लेकर के स्टार्ट कर देनी है और बाकी सिंपल हमारा जो हिसाब रहेगा जैसे हम करते हैं वैसे ही रहेगा। तो इस तरीके से बच्चों हमारे पास पॉइंट बनता था कि अगर हमने कैलकुलेट करना होता है mid value की हेल्प से किस चीज़ को, क्लास इंटरवल को, तो क्या केस रहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है कि अगर missing frequency कैलकुलेट करें तो उस केस में क्या रहेगा। Missing frequency में कैसे लोकेट करेंगे, तो हमारे पास डाटा गिवन है, कहता है missing frequency कैलकुलेट करो, जहाँ पे नंबर हमारे पास टोटल हंड्रेड है और median हमारे पास थर्टी है। तो यहाँ पे नंबर्स पता है, नंबर क्या मतलब क्या आता है, frequency का टोटल, और यहाँ median हमारे पास थर्टी गिवन है। मार्क्स है जीरो से टेन के बीच में ten frequency, ten to twenty की कैलकुलेट करनी है, ट्वेंटी टू थर्टी के twenty five, thirty to forty में थर्टी, फोर्टी टू फिफ्टी की हमने कैलकुलेट करनी है, फिफ्टी टू सिक्सटी के टेन। तो ये दो वैल्यूज़ हमने मिसिंग वैल्यू जो कैलकुलेट करनी है, तो इसको सॉल्व आउट करते हैं। अब हम सबसे पहले वेरिएबल में लेते हैं एक्स, हमारे पास डाटा गिवन है जीरो से लेकर के टेन, फिर टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से थर्टी, थर्टी से फोर्टी, फोर्टी से फिफ्टी, फिफ्टी से सिक्सटी। frequency गिवन है क्वेश्चन के अंदर ऑलरेडी टेन है। ये missing frequency इसको लेट कर लेते हैं कि ये हमारे पास एफ वन है, फिर ट्वेंटी फाइव, फिर थर्टी, ये मिसिंग है, इसको लेट कर लेते हैं कि ये frequency टू है हमारे पास, देन हमारे पास टेन। इसमें हमें क्वेश्चन के अंदर ऑलरेडी बोल दिया कि नंबर है जो टोटल कितने हैं हमारे पास हंड्रेड है, तो नंबर हमें पता चल गया। सबसे पहले हमारा काम होता है कम्युलेटिव frequency को कैलकुलेट करना। फर्स्ट नंबर एज इज रहेगा, टेन में प्लस करेंगे एफ वन तो हमारे पास क्या आ जाएगा, टेन प्लस में एफ वन हो जाएगा। टेन प्लस में ट्वेंटी फाइव करें तो थर्टी फाइव प्लस में एफ वन आ जाएगा। थर्टी फाइव में प्लस करें थर्टी तो हमारे पास सिक्सटी फाइव प्लस में एफ वन आ जाएगा। सिक्सटी फाइव में प्लस करेंगे एफ टू तो हमारे पास क्या बन जाएगा, सिक्सटी फाइव प्लस में एफ वन प्लस में एफ टू है जो आ जाएगा। सिक्सटी फाइव में प्लस करेंगे टेन को तो हमारे पास सेवेंटी फाइव प्लस में एफ वन प्लस में एफ टू है जो आ जाएगा। अब हमने देखा कि हमारे पास जो टोटल गिवन है इसको अब सेट कैसे कर सकते हैं कि हमारे पास जो टोटल है वो हंड्रेड गिवन है, नंबर हमें पता है कि हंड्रेड है। जब हम frequency का टोटल करते हैं तो हमने देखा कि वो हंड्रेड के इक्वल है। frequency जब हम इसका टोटल करें तो हमारे पास इसी के इक्वल आएगा। तो हम यहाँ पे ले लेते हैं स्टेटमेंट सेवेंटी फाइव प्लस में एफ वन प्लस में एफ टू करते हैं तो हमें क्वेश्चन के अंदर गिवन है कि टोटल क्या इसका हंड्रेड है। तो यहाँ से हम एफ वन और एफ टू की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। एफ वन प्लस में एफ टू करते हैं तो यहाँ पे हंड्रेड माइनस में सेवेंटी फाइव हो जाएगा तो ट्वेंटी फाइव वैल्यू आ जाएगी इसकी। यहाँ से हमारे पास एक इक्वेशन आ जाएगी जहाँ पे हम देखते हैं कि एफ वन प्लस में एफ टू किसके इक्वल आ गया ट्वेंटी फाइव के। एक इक्वेशन बना के हमने यहाँ पे छोड़ दी। नेक्स्ट हमें क्वेश्चन में बोला कि median थर्टी है, थर्टी कहाँ लाई करेगा, तो हमने क्लास इंटरवल देखा कि थर्टी यहाँ लाई करता है, क्योंकि यहाँ पे जो कंसीडर किया था थर्टी से लेकर के थर्टी नाइन तक का डाटा कंसीडर करें तो median कहाँ लाई करता है यहाँ पे। तो हमें यहाँ से क्या पता चल गई, लोअर क्लास इंटरवल जो पता चल गया। तो जो इसके सामने होती है ये frequency होती है, और जो इसके सामने होती है ये हमारे पास क्या होता है कम्युलेटिव frequency होती है, जो अबव वाला पॉइंट होता है ये वाला। median का formula लगाते हैं। median कैलकुलेट करने का जो formula होता है वो होता है लोअर लिमिट प्लस में एन बाई टू माइनस में सी एफ करते हैं, डिवाइड बाई एफ और मल्टीपल करते हैं हम इंटरवल गैप से। हमने पता चल गया कि हमारे पास जो क्लास इंटरवल आया थर्टी टू फोर्टी के बीच में, तो लोअर लिमिट क्या है थर्टी, तो थर्टी लोअर लिमिट आ गया। नंबर क्वेश्चन में गिवन है कि हंड्रेड है टोटल है जो number, minus divide by two minus में कम्युलेटिव frequency, कम्युलेटिव frequency जो हमारे पास आती है ये थर्टी फाइव प्लस में एफ वन, तो यहाँ पे थर्टी फाइव प्लस में एफ वन है जो वैल्यू रख लेते हैं हम, डिवाइड करते हैं frequency से, frequency कितने है हमारे पास थर्टी, तो थर्टी से डिवाइड करते हैं इसको, मल्टीपल करते हैं क्लास इंटरवल, क्लास इंटरवल है जो गैप वो टेन का गैप है, तो यहाँ पे median की वैल्यू रखते हैं, median भी कितना गिवन है हमारे पास क्वेश्चन के अंदर थर्टी, तो यहाँ पे ये थर्टी ये प्लस के साइड आके किसी का जगह माइनस का, तो थर्टी में थर्टी के तो जीरो बन जाना है इसने, तो सबको सोल्व आउट करते हैं। अब हम हंड्रेड डिवाइड बाई टू करें तो हमारे पास बनेगा फिफ्टी, तो फिफ्टी माइनस करते हैं thirty five plus F one divide by thirty into में टेन है जो हमारे पास डाटा है ये।
थर्टी में से थर्टी गया तो यहाँ पे ज़ीरो आ गया, तो यहाँ पे फिफ्टी है, माइनस का थर्टी फाइव करेंगे, फिफ्टी में से थर्टी फाइव माइनस करें तो ये फिफ्टीन का बचेगा। तो ये माइनस को जब हम अंदर लेके जाएंगे तो ये माइनस का एफ वन हो जाएगा। जब ब्रैकेट खोल देंगे जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, डिवाइड कर देंगे इसको थ्री से। तो यहाँ पे थ्री को जब हम इस साइड ले जाएंगे इक्वल के तो ये जीरो जाना है, तो हमारे पास क्या वैल्यू बनेगी, फिफ्टीन माइनस में F one is equal to zero हो जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास जो एफ वन की वैल्यू क्या आ जाएगी, फिफ्टीन आ जाएगी। एफ वन हमें पता चल गया फिफ्टीन है, तो यही वैल्यू हम एफ वन की अगर पुट कर दें इक्वेशन वन के अंदर तो हमें एफ टू की वैल्यू भी क्या आ जाएगी, पता चल जाएगी। तो हमने इस वैल्यू को पुट कर देना है। पुट करें तो हमारे पास एफ वन प्लस में F two is equal to twenty five जो इक्वेशन गिवन थी, एफ वन की वैल्यू अगर फिफ्टीन है तो एफ टू की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे एफ टू की वैल्यू, तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव में से माइनस कर दें फिफ्टीन को कि इक्वल के उस साइड जाके माइनस का हो जाएगा, तो हमारे पास एफ टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेन। तो यहाँ से हमें पता चलेगा कि एफ वन की जो वैल्यू आई थी फिफ्टीन और एफ टू की वैल्यू कितनी आ गई है, टेन आ गई है। तो यही हमें क्वेश्चन के अंदर पूछा था, तो यही क्या हमारे लिए आंसर है, missing frequency जो हमने कैलकुलेट कर ली है। इस तरीके से बच्चों ये हमारे पास टॉपिक बनता था। नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे क्वार्टाइल, डेसाइल और परसेंटाइल वाला टॉपिक। ऐसे रेगुलर वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल commerce proficiency को subscribe, like और शेयर करें। बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखकर आपकी स्टडी बूस्टअप हो।